Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। तो कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो पढ़ाई चल रही है आप लोगों की? बढ़िया चल रही है ना? कर रहे हो जैसे मैंने बताया था उसी हिसाब से पढ़ाई कर रहे हो, लिख लिख के प्रैक्टिस कर रहे हो, गुड। चलो आते हैं हम लोग अपना नेक्स्ट लेक्चर और अगला टॉपिक है हमारे पास चैप्टर नंबर टू चल रहा था volumetric titration, जिसमें हमने टाइट्रेशन के बारे में जाना था, टाइट्रेशन के टाइप्स के बारे में जाना था, और लास्ट हम लोगों ने अपना नॉन एक्वस टाइट्रेशन एक ही लेक्चर में खत्म कर लिया था। ठीक है, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे precipitation titration. ठीक है, लेक्चर नंबर सिक्स रहेगा, बट precipitation titration का पार्ट वन रहेगा ये। इसमें तीन चार टाइप से करने रहेंगे, तो हम लोग यहाँ पे इसको पार्ट वाइज करेंगे थोड़ा सा। ठीक है, ये D.Pharm और B.Pharm दोनों ही first year में टॉपिक इंक्लूड है ये। ठीक है ना, तो कंप्लीट लेकर के चलेंगे इसको हम लोग, समझेंगे क्या होता है precipitation titration और इसमें फर्दर किस किस टाइप के मेथड अप्लाई होते हैं, सब कुछ समझेंगे। तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग precipitation titration. क्या होता है precipitation titration? तो प्रेसिपिटेशन सबसे पहला वर्ड जो आता है दिमाग में, आखिर प्रेसिपिटेशन है क्या? जिन लोगों को नहीं पता प्रेसिपिटेशन क्या होता है, प्रेसिपिटेशन एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं मैं। प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट का मतलब या प्रेसिपिटेशन का मतलब होता है एक तरह से सॉलिड का बनना इन लिक्विड। कुछ बच्चे कहेंगे सर ये क्या बात होगी, सॉलिड का बनना इन लिक्विड। समझ समझाता हूं बात को। जैसे सपोज दूध ले लो, दूध पानी है, है कि नहीं पानी, और नींबू का रस पानी है। जैसे ही तुम नींबू के रस को दूध में डालते हो, दूध के अंदर क्या देखते हो? हम लोग कहते हैं दूध फट गया, बट एक्चुअली क्या देखते हैं हम लोग, दूध के अंदर सॉलिड पार्टिकल निकल के अलग आ गए। सॉलिड पार्टिकल तो थे नहीं वहां पर, मतलब जगह जगह तो दूध का फटना है, मैं उसको बोल रहा हूँ सॉलिड पार्टिकल। तो सेम इसी तरीके से जब हम लोग कई बार क्या होते हैं हमारे लैब में, हम लोग अपनी लैब में क्या कर रहे हैं, हम लोग अपनी लैब में दो, मान लो एक यूट्यूब जो मेरे पास है वो ए है और एक दूसरा ये बी है। ठीक है, दोनों के अंदर कोई सोल्यूशन भरा हुआ है और दोनों एकदम क्लियर है ना, आर पार देख पा रहे हैं हम दोनों सोल्यूशन के। लेकिन होता क्या है, जैसे ही मैं ए को बी में डालूं या बी को ए में डालूं, जैसे ही मैं इसको डालता हूं, मैं क्या देखता हूं, मेरा ये सोल्यूशन जो था वो ब्लरी हो गया, धुंधला गया। कैसा हो गया? अब धुंधला क्यों हो जाएगा, मटमैला क्यों हो जाएगा? ठीक है ना, जिसको हम लोग कई बार जो हमने पीछे लेक्चर पढ़े हैं जिसमें हम लोग कई बार इसको टर्बिडिटी भी कहते थे, याद आ रहा है?
याद आ रहा है पीछे के लेक्चर में हम लोगों ने क्या इस्तेमाल किया था टर्म, टर्बिडिटी। इसके अंदर क्या हो गया, धुंधलापन आ गया है। तो ये धुंधलापन क्यों आ गया है? कोई सॉलिड फॉर्म हो गया है इसके अंदर। क्या फॉर्म हो गया है? सॉलिड फॉर्म हो गया है। ये सॉलिड का बनना, यही क्या कहलाता है? प्रेसिपिटेशन। और उस सॉलिड को, ये जो सॉलिड बना, इस सॉलिड को मैं लिख देता हूं, इस सॉलिड को प्रेसिपिटेट कहते हैं, प्रेसिपिटेट कहते हैं। इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को, ये जो प्रोसेस हुई, घटना घटी है ना, इस प्रोसेस को, इस घटना को क्या कहते हैं? प्रेसिपिटेशन कहते हैं, प्रेसिपिटेशन। तो सिंपल सी बात है, जब किसी दो क्लियर लिक्विड है ना, जो जिस लिक्विड हम आर पार देख पा रहे थे, उनको जब आपस में मिला देते हैं और कोई फिर वो कैसा हो जाए, मटवैला हो जाए, यानी कि उसके अंदर कुछ सॉलिड पार्टिकल फॉर्म्स हो जाए, तो उसको हम प्रेसिपिटेशन कहते हैं। और जो सॉलिड पार्टिकल्स होंगे उस सॉलिड को क्या कहा जाता है? प्रेसिपिटेट। शॉर्ट फॉर्म में कई बार मैं इसको पीपीटी लिखता हुआ नजर आ जाऊंगा, या कोई भी टीचर जो तुम लोगों को पढ़ा रहा होगा वो शॉर्ट फॉर्म में इसको क्या लिख रहा होगा? <coughs> पीपीटी लिख रहा होगा। बात समझ में आ रही है? शॉर्ट फॉर्म में इसको क्या लिख रहा होगा? पीपीटी लिख रहा होगा। ओके, तो बात समझ में आ गई प्रेसिपिटेशन क्या है। तो बस अब यहां पर देखो क्या है, आ जाते हैं वापस टाइट्रेशन पर। टाइट्रेशन क्लियर है, ये बात हो गई। हमको समझना क्या था? प्रेसिपिटेशन समझना था। क्या समझना था? प्रेसिपिटेशन क्या होता है, सॉलिड का बनना, प्रोसेस को प्रेसिपिटेशन कहा जाता है। अब इसका इस्तेमाल टाइट्रेशन में कहां है, किस तरीके से हम इसको टाइट्रेशन में यूज कर लेते हैं, कैसे पता इसको यूज करते हुए हम टाइट्रेशन करेंगे, समझते हैं थोड़ा सा। अब देखो टाइट्रेशन में प्रेसिपिटेशन इन titration, titration के अंदर प्रेसिपिटेशन कैसे है। अब देखो यहां पर होता क्या है, प्रोसेस मैं बता देता हूं, समझ लो जरा। प्रोसेस बताइए सारी वही रहती है। मेरे पास क्या रहेगा, मेरे पास एक ब्यूरेट रहती है, प्रोसेस वही रहेगी, ठीक है। थोड़ी सी चीजें अंदर आ, किस तरह से एंड पॉइंट निकालते हैं वो थोड़ा सा यहाँ पे अलग आता है, बाद बाकी मैकेनिज्म वही है। ये मेरे पास क्या है, ब्यूरेट है, क्या आ गया, ये ब्यूरेट आ गया। नीचे मेरे पास क्या आ जाएगा, कोनिकल फ्लास्क या राउंड बॉटम फ्लास्क, कुछ भी ले लो, कॉनिकल फ्लास्क या राउंड बॉटम फ्लास्क। सिंपल मैं इसको फ्लास्क लिख देता हूं, ठीक है। इसके अंदर क्या भरा हुआ होता है, कौन बताएगा? गुड, इसके अंदर क्या भरा हुआ है, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन भरा हुआ है, ठीक है। इसकी मोलैरिटी पता है मेरे को, इसका वॉल्यूम कहां पर आएगा। अच्छा वॉल्यूम कैसे, वॉल्यूम पता है ना, धीरे धीरे ड्रॉप बाय ड्रॉप जब कलर आ जाता है, एंड पॉइंट पे जब कलर आ जाता है तो वो वॉल्यूम हम लोग मार्क कर लेते हैं। अब यहां पर हमने क्या कर दिया है, unknown solution, unknown solution, unknown किस रेस्पेक्ट में है ये, ये अननोन किस रेस्पेक्ट में है, ये अननोन किस रेस्पेक्ट में है, अननोन इस रेस्पेक्ट में है कि मेरे को इसका 10 एम एल, 20 एम एल, 30 एम एल, इसका वॉल्यूम कितना है वो तो मेरे को पता है, वॉल्यूम तो नोन है। देखो सारी प्रोसेस वही है प्रेसिपिटेशन वाली, बट जो इसका कंसंट्रेशन है, जो क्या है कंसंट्रेशन, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं मोलैरिटी, वो क्या है अननोन है, वो हमको निकालनी होती है। मोलैरिटी कह लो, नॉर्मेलिटी कह लो, एक ही बात है। तो इसको मैं क्या कर लेता हूँ, we to मान लिया, इसको हमने एम टू मान लिया, है ना, एक ही बात है। तो अब इसमें क्या खास बात है, आओ देखते हैं। तो देखो होगा क्या, होगा ये कि ओके यहां से ड्रॉप बाय ड्रॉप जब ये गिरेगा, अच्छा यहां पर एक चीज और बता दूं मैं, हम लोग यहां पर मान लो एक ले लिया हम लोगों ने, इसमें साथ साथ में क्या डाल दिया हमने, छोटा सा इंडिकेटर डाल दिया। क्या डाल दिया, ये क्या है मेरे पास इंडिकेटर, इंडिकेटर घुल चुका है पूरा सॉल्यूशन के अंदर। Drop by drop, drop by drop जब हम यहां पर डालते हैं तो इस ये वाला सॉल्यूशन, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, इस फ्लास्क के अननोन वॉल्यूम से क्या करता है, रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, प्रेसिपिटेट बनाता है। देखो घटना क्या घट रही है, ये वाला जो सॉल्यूशन है, ये वाला और ये वाला, ये दोनों मिलकर के क्या बना रहे हैं, प्रेसिपिटेट बना रहे हैं। अच्छा प्रेसिपिटेट कब तक बनता रहेगा, यहाँ पे एक प्रेसिपिटेट बनने की कहानी वही रहेगी, ठीक है ना। अभी यहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि जैसे छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पर जो हमारे यहाँ चलने वाला है, A G N O three plus N A C L होगा क्या, ए जी सी एल।
AgCl plus NaNO3। ये जो AgCl है ये मेरे पास क्या होता है, सॉलिड फॉर्म में यानी कि PPT की फॉर्म में निकल के बाहर आने लगता है। तो यहां मेरे पास क्या भरा होगा, AgNO3 भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, AgNO3। यहां मेरे पास क्या मौजूद है, NaCl। एक्चुअली NaCl यानी कि यहां पर मेरे को क्या चाहिए, क्लोराइड आयन। ये NaCl यहां पर ब्रेक होकर के किस तरीके से मौजूद रहेंगे, Na प्लस Cl माइनस, ठीक है, Na प्लस और Cl माइनस। ये जो Cl माइनस आयन है ये इस Ag प्लस के आयन से, ये जो AgNO3 है ये ब्रेक हो जाएगा, जब ये नीचे आएगा तो ये क्या हो जाएगा, यहां से क्या मिलने वाला है मेरे को, Ag plus plus NO3 minus. ये Ag प्लस और Cl माइनस आयन आपस में क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे और प्रेसिपिटेट। अच्छा, प्रेसिपिटेट क्यों बन रहा है, ये एक बात मैं और बता दूं, प्रेसिपिटेट बन क्यों रहा है। सपोज यहां पर जो सॉलिड बना, अगर ये सॉल्युबल होता इसके अंदर तो सॉलिड बनते ही ये घुल जाता। बात समझना, जैसे ही यह सॉलिड बना और ये वाला सॉलिड अगर इस वाले सॉल्यूशन में, इस वाले सॉल्यूशन में क्या होता, सॉल्युबल होता, तो सॉलिड बनते ही घुल जाता। बट ये क्या है, इनसॉल्युबल है। तो मैं कह सकता हूं यहां पर एक टर्म और इस्तेमाल होता है, फॉर्मेशन ऑफ इनसॉल्युबल सॉलिड। एक टर्म और इस्तेमाल होता है, क्या है, फॉर्मेशन ऑफ इनसॉल्युबल सॉलिड। तो कोई भी टर्म इस्तेमाल करो, बात एक ही है। कुछ टीचर इस तरह समझाएंगे कि इनसॉल्युबल सॉलिड फॉर्म हो रहा है, तो कुछ नहीं है, एक ही बात है, कुछ नहीं है, सॉलिड फॉर्म हो रहा है। अगर ये सॉलिड डिसॉल्व हो जाता तो ये आ, क्या कहते हैं, जो सॉल्यूशन के अंदर मेरा अभी भी क्या रहता, ये क्लियर होता, मेरे को आर पार दिखाई देता। बट ये जो सॉलिड बना ये कैसा था, इनसॉल्युबल था, इसके अंदर घुला नहीं है, तो मेरे को सॉलिड ये क्या हो गया, चमकने लगा। बात समझ में आ गई। तो यहां पर जो AgCl इसके अंदर बनेगा वो क्या होगा, प्रेसिपिटेट, ठीक है ना। अलग से मेरे को समझ में आने लगेगा कि हाँ यहां पर प्रेसिपिटेट बन रहे हैं। अब होगा क्या, जैसे ही ये सारे Cl माइनस आयन Ag प्लस के द्वारा कंज्यूम कर लिए जाएंगे, ये Ag प्लस जैसे ही ये Cl माइनस सारे खा लेगा, तो होगा क्या, यहां पर जो ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर अब क्या होगा, इंडिकेटर से जो एनायन होगा, इंडिकेटर में जो एनायन होगा, ठीक है ना, एनायन मतलब जो नेगेटिव पार्ट होगा, वो प्लस कर जाएगा किसके साथ, यानी कि रिएक्ट कर जाएगा किसके साथ, Ag प्लस के साथ। इंडिकेटर का नेगेटिव आयन जैसे ही इस Ag प्लस से मिलेगा, एक कलर का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक कलर का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे अब ये तो Cl माइनस खत्म हो गए, तो अब Ag प्लस किससे रिएक्ट करेगा, इंडिकेटर के नेगेटिव आयन से। जैसे ही इंडिकेटर के नेगेटिव आयन से रिएक्ट करता है, कलर बन जाता है। मेरे को तुरंत पता चल जाएगा अच्छा कलर आ गया, इसका मतलब NaCl के Cl माइनस आयन खत्म हो चुके हैं। सिंपल सी बात, बात समझ में आ रही है ना भाई। कलर क्यों आया, Ag प्लस इससे क्यों मिला, इससे क्यों नहीं मिला, ये खत्म हो चुके थे ना, जहां पर ये खत्म हो गया मैं वहीं पर क्या करूंगा, इसको मार्क कर लूंगा कि लो भैया ये आ गया वॉल्यूम, मिल गया इसका वॉल्यूम। अच्छा इतने वॉल्यूम पे लगा मेरे को, इतना वॉल्यूम लगा इसको पूरा रिएक्ट कराने में, एंड पॉइंट मिल गया। कहानी समझ में आई? प्रेसिपिटेट नाम क्यों दे दिया गया है? क्योंकि यहां पर क्या बन रहा है, प्रेसिपिटेट बन रहे हैं। और इवन जो मेरा इंडिकेटर होता है ना, वो भी प्रेसिपिटेट की फॉर्म में ही बन के बाहर आता है। जो कलर इंडिकेटर है वो भी किसकी फॉर्म में बन के आ रहा है, प्रेसिपिटेट की बन, फॉर्म में ही बन के बाहर आ रहा है। बस क्योंकि यहां पर सारी कहानी प्रेसिपिटेट की वजह से हो रही है तो इसका नाम क्या दे दिया गया है, precipitation titration. बात समझ में आ गई? फिर से वही रिपीट कर देता हूं, यही एग्जाम्पल चलने वाला है, समझ लो। स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से ड्रॉप बाय ड्रॉप जब ये एनालाइट, अननोन सॉल्यूशन क्या होता है ये, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दिस इज एनालाइट। इसमें जब ड्रॉप बाय ड्रॉप क्या गिरेंगे, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन एनालाइट में गिरता है, तो यहां पर प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन होता है। एग्जांपल के तौर पे समझाऊं मैं, यहां भरा हुआ AgNO3, ठीक है, ब्यूरेट के अंदर, और NaCl ये कहां पर है, एनालाइट के अंदर। Ag प्लस Cl से रिएक्ट करके क्या बना रहा है, प्रेसिपिटेट बना रहा है। अब ये प्रेसिपिटेट, ये वाला प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है, मेरे को दिखाई देने लगता है, फिर वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, प्रेसिपिटेट गाढ़ा होता चला, मतलब भाई जैसे जैसे मिट्टी, जब मान लो किसी साफ पानी में जैसे जैसे तुम धूल डालोगे तो उसका गाढ़ापन बढ़ता चला जाएगा, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, और एक टाइम पे एकदम से कलर आ जाता है। क्या आ जाता है, कलर आने लगता है। मैं समझ जाता हूं जैसे ही कलर आया, अब इसका गाढ़ापन तो बढ़ेगा नहीं क्योंकि ये तो खत्म हो गया, Cl माइनस आयन पूरा खत्म हो गया है। तो जैसे ही इसका कलर आएगा मेरे को क्लियर हो जाएगा कि ये रिएक्शन मेरी कंप्लीट हो गई है। क्लियर है बातें? क्लियर है बातें? प्रोसेस समझ में आ गई? देख ले थ्योरी, लिखना क्या है इसके अंदर, आ जाओ। तो सबसे पहले मैंने यही समझाने की कोशिश की है, what are precipitation reactions. Precipitation is the formation of solid in solution. क्या है? फॉर्मेशन ऑफ सॉलिड। किसका फॉर्मेशन है? इन सॉल्यूशन। यही बात बता रहा था मैं अभी। इस सॉलिड के अंदर, सॉरी, इस सॉल्यूशन के अंदर क्या बन रहा है? सॉलिड बन रहा है। यही क्या है? प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है। The solid form is called precipitate, यही बात बोली मैंने, ठीक है ना। तो देखो मैंने सारी कहानी लिख दी है ताकि तुम लोगों को नोट्स बनाने में जरा सी भी दिक्कत ना हो कि जो मैंने समझा दिया वो लिखें कैसे। मैंने ये बता रहा, सॉलिड जो बनेगा उसे क्या कहते हैं? प्रेसिपिटेट कहते हैं। क्लियर है? ओके। अब precipitation reaction occurs when water solutions of two different ionic compound, ध्यान रखना है ना। अभी आयनिक कंपाउंड जो एग्जांपल लिया मैंने वो आयनिक का ही लिया था, यहाँ पे भी एग्जांपल से, सॉरी, यहाँ पे भी क्या है एग्जांपल आयनिक है ना, एक Ag प्लस और एक Cl माइनस। तो क्या बोल रहा है, precipitation reaction occurs when water solution, यानी कि पानी के अंदर हमने दो कंपाउंड को घोल दिया है। पानी के अंदर हमने एक, इसके अंदर यानी कि हमने यूट्यूब लिया या एक दो फ्लास्क लिए, ए और बी, एक के अंदर एक घोल दिया, इसके अंदर पानी था, इसके अंदर भी क्या था, वाटर था, दूसरे के अंदर कुछ और घोल दिया। अब इन दोनों क्या करूंगा, मिलाऊंगा मैं।
एंड आर मिक्स्ड, जब इन दोनों को मिक्स करेंगे, एन इनसॉल्यूबल सॉलिड्स, जो मैंने बताया था सॉलिड कैसा होगा, इनसॉल्यूबल होगा, सॉल्यूबल होता तो घुल जाता, दिखता ही नहीं मेरे को वो। सेपरेट्स आउट, अलग हो जाता है, सेपरेट मतलब अलग हो जाना, ऑफ द सॉल्यूशन, उस सॉल्यूशन से निकल करके बाहर आ जाता है, अलग हो जाता है। एग्जाम्पल दे रखा है, ओके, ये यहां पर इसके नीचे लिखना है AgCl क्या है मेरे पास, दिस इज वाइट पीपीटी, सफेद कलर का दिखाई पड़ता है। KCl AgNO3, अच्छा मैंने वहां NaCl लिया था, KCl भी ले सकते हैं। AgNO3 के साथ रिएक्ट करता है तो एक व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है और साथ में KNO3, ठीक है। तो ये एग्जांपल हो गया लिखने के लिए। द प्रेसिपिटेट इटसेल्फ आयनिक, अच्छा ये जो प्रेसिपिटेट बना है ये भी क्या है, मैं तोड़ सकता हूँ, देख सकते हो, Ag plus plus Cl minus, ये भी खुद में क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है, खुद में क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है, ठीक है। The cations come from one solution, ये कैटायन एक अलग सॉल्यूशन से आया है, एंड द एनाइन, ये रहा मेरा एनाइन है ना, this is anion and this is cation, comes from another solution. Clear है बातें? तो वही सारी बातें जो मैंने समझाई यहां पे लिख भी दी है। आगे बढ़ते हैं। precipitation titration क्या है ये precipitation titration, ठीक है, आओ समझते हैं जो कहानी मैंने समझाई थी। It is a type of titration which involve the formation of precipitate during titration. Simple सी कहानी है, मैंने क्या बताया, टाइट्रेशन हो रहा है, इस पूरे टाइट्रेशन के दौरान क्या फॉर्म हो रहा है मेरा, टाइट्रेट, ओ सॉरी प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है। क्या फॉर्म हो रहा है, प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है, और प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है इसीलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, precipitation titration. Simple. The titrant जो ब्यूरेट में लिया जाएगा रिएक्ट विद एनालाइट जो नीचे फ्लास्क में लिया जाएगा, एंड फॉर्म इनसॉल्युबल मटेरियल जिसको हम प्रेसिपिटेट कहते हैं, एंड टाइट्रेशन कंटिन्यू लगातार चलता रहता है टिल, कब तक, जब तक कि very last amount of analyte is consumed. Okay, तो मैं क्या बोल रहा था, ठीक है, the titrant react with the analyte, जो टाइट्रेंट ब्यूरेट में है रिएक्ट करेगा किससे, एनालाइट जो कि फ्लास्क में है, ठीक है। टाइट्रेंट कहां पाया जाता है, ब्यूरेट में, and form insoluble material, precipitate form कर देगा, ठीक है। And titration continue till very last amount of analyte is consumed, तब तक टाइट्रेशन चलता रहेगा जब तक कि सारा का सारा एनालाइट जो है वो कंज्यूम नहीं हो जाता है। अब जब वो कंज्यूम हो गया उसके बाद, ठीक है, जैसे ही मेरे पास ये ऊपर से ड्रॉप बाय ड्रॉप आ रहा है, ठीक है ना, क्या कह रहा था, first drop of excess titrant, यहां सब कुछ क्या हो गया है, पूरा प्रेसिपिटेट और पूरा एनालाइट पूरा का पूरा एनालाइट मेरा कंज्यूम हो गया। ऊपर से जो पहली ड्रॉप यहां गिरेगी, the first drop of excess titrant, मतलब ये कंज्यूम हो गया, ऊपर से आ रहा है वो एक्सेस है, एक्स्ट्रा है, changes the colour of analyte, analyte का कलर बदल देता है because of indicators which indicate the completion of reaction. Indicator की वजह से उसका कलर चेंज हो जाएगा, ठीक है ना, because of indicators. It involve the use of silver nitrate. ज्यादातर होता क्या है precipitation titration में, एक बहुत बड़ा बात है कि हम लोग ज्यादातर यहां पर किसका इस्तेमाल करते हैं, सिल्वर नाइट्रेट का इस्तेमाल करते हैं as a titrant with analytes. Analytes generally क्या रहेंगे, क्लोराइड्स, ब्रोमाइड्स, ठीक है, आयोडाइड या थायोसाइनेट। जो हमारे एनालाइट है वो भी थोड़ा निश्चित है और यहाँ पे टाइट्रेंट है वो भी हमारा फिक्स रहता है लगभग। Since silver is always used, silver है ना एजी, सिल्वर एजी हमेशा इस्तेमाल होता है, therefore precipitation titration is called और कॉल्ड अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन। इसीलिए हम लोग इसको जनरली क्या कहते हैं, अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन कहते हैं। क्यों कहते हैं अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन? क्योंकि यहां पे हमेशा सिल्वर का इस्तेमाल पक्का होना है। अब अर्जेंटोमेट्री एक वर्ड है जो कि लैटिन से आया हुआ है, अर्जेंटम विच मीन्स सिल्वर, तो यहां से इसका नाम क्या पड़ गया है, अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन भी कहा जाता है। कंफ्यूज मत करना, अर्जेंटोमेट्रिक टाइट्रेशन अगर कोई बोल रहा है तो कुछ और नहीं है, वो हमारा precipitation titration ही है। क्लियर है? चले आगे। गुड। Precipitation titration method, अब मेथड की बात कर लें, ठीक है। तो the precipitation titration using silver nitrate are known as argentometric titration, ये हम समझ लिया अभी क्या बोल रहा है, the precipitation titration using silver nitrate are known as argentometric titration. As per the end point detection method, end point detection का जो मेथड है, ठीक है ना, four main procedure are used. End point हम कैसे डिटेक्ट करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा ना, ठीक है। अब देखो जैसे कि मतलब एंड, अब तुम लोग सोच रहे हो एंड पॉइंट कैसे डिटेक्ट करते हैं, वो तो सिंपल कलर चेंज हो जाता है। नहीं, कलर चेंज तो होगा ही होगा, तरीके अलग अलग हैं, ठीक है। कलर चेंज तो होता ही है। एंड पॉइंट अभी मैं बताऊंगा तुम लोगों को जब धीरे धीरे समझ में आएगा, क्योंकि एक साथ नहीं बता सकता मैं, कंफ्यूज कर जाओगे। Mohr's method में हम लोग देखेंगे कि सिंपल क्या था, जो अभी हमने सीखा था, जो अभी एक्चुअली मैंने जो समझाया तुम्हें तरीका इसको प्रेसिपिटेशन को समझाने के लिए, वो एक mohr method का ही रूप है। उसमें क्या होता है, जैसे ही एक्सेस टाइट्रेंट, क्या हो रहा है, एक्सेस टाइट्रेंट जाके रिएक्ट करता है और वो क्या देता है, कलर दे देता है। यहां पर क्या रिएक्शन हो रही है, क्या हो रही है, मेथड की बात बताऊं तो दो सिंपल तरीके तुम्हें लोगों को समझा दूं मैं। एक केस में क्या होगा, टाइट्रेंट रिएक्ट विद इंडिकेटर, एक तरीका तो ये है, ये तो सिंपल हो गया, जैसे ही एक्स्ट्रा टाइट्रेंट गिरेगा वो इंडिकेटर से रिएक्ट करेगा। दूसरा तरीका बच्चों क्या होता है, इंडिकेटर Adsorb on precipitate. अब देखो ये नया ही कॉन्सेप्ट चालू हो गया, एड्सॉर्ब होगा, उसके ऊपर जाके चिपकेगा। अब इसकी कहानी क्या है इसको मैं अभी डिटेल नहीं करूंगा, इसको जब हम पढ़ेंगे फैजान मेथड ये सब चीजें पढ़ेंगे तब मैं इसको तुमको और डिटेल में बताऊंगा। एडजॉर्प्शन तुम लोगों ने एक क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा कॉन्सेप्ट एडजॉर्प्शन, चैप्टर था हमारा सरफेस केमिस्ट्री। चैप्टर क्या था हमारा? सरफेस केमिस्ट्री, जिसके अंदर एक पार्ट आया था एडजॉर्प्शन, ठीक है। क्या पार्ट आया था? एडजॉर्प्शन आया था, ठीक है। ये थोड़ा सा एडजॉर्ब, कोई चीज जो सरफेस पे जाके चिपक जाती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, वो एड्सॉर्ब हो गया है। एक तरीका ये भी है, तो इसीलिए हम लोगों ने क्या किया, इसे एंड पॉइंट डिटेक्शन मेथड, इस तरीके से हम लोगों ने इसको चार कैटेगरी में तोड़ दिया है। हम लोग चारों कैटेगरी को अलग-अलग लेक्चर में कवर करेंगे। तो इस लेक्चर में जनरल precipitation titration क्या होता है उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया। आओ अब देखें Mohr's method हमारे पास क्या है और कैसे होता है। क्लियर है? चले Mohr's method के पास। ओके, तो क्या है Mohr's method? Mohr's method में आते आते सबसे पहले it is a type of precipitation titration, ठीक है। पूरी बातें एक्सप्लेन कर सकते हो precipitation titration की, precipitation titration क्या होता है, उसके बाद आ सकते हो Mohr's method पे। सिंपल सी बात है, यहां पर एक बहुत बड़ी चीज ध्यान रखना, क्रोमेट इंडिकेटर। हम लोग क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? क्रोमेट्स को इस्तेमाल कर रहे हैं एज अ इंडिकेटर। क्या होते हैं क्रोमेट? जैसे कि पोटेशियम क्रोमेट का इस्तेमाल करते हैं K two C R O four, ठीक है ना। तो अभी देखेंगे हम लोग इसमें किस तरीके से क्या हो रहा है करके, आप समझते हैं इसको, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे इसलिए साफ साफ लिख दिया क्योंकि इंडिकेटर के ही बेस पे हम लोग इसको डिवाइड लेके चल रहे हैं। यहाँ पर कई तरीके से कर सकते हैं, मैं यहाँ इंडिकेटर के हिसाब से समझा रहा हूँ। तो यहाँ पे क्रोमेट हम लोग क्या ले लिया है, एज अ इंडिकेटर ले लिया है। अब देखो थ्योरी, मतलब जनरल इसके अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं वो हमने सारी बात इसकी थ्योरी में कवर कर दी है। This method used to determine the concentration of chlorides and bromide, very important, ध्यान रखना। मैंने बताया था तुम लोगों को कि जो precipitation titration होता है वो क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, थायोसाइनाइड उन सबके लिए होता है, but Mohr's method specially for chlorides and bromides के लिए है। किसके लिए है? क्लोराइड्स एंड ब्रोमाइड्स के लिए। मतलब कि ये जो क्लोराइड्स और ब्रोमाइड किस तरह बिहेव करेंगे हम लोग as a part of analyte लेंगे, फ्लास्क के अंदर लेंगे। आयोडाइड कांट बी डिटरमाइंड। अब सवाल आता है तो आयोडाइड क्यों नहीं कर सकते? Because I minus will produce coloured precipitate with Ag plus. I minus खुद Ag plus के साथ मिलकर के कुछ कलर दे देता है। अब कलर इसका आ रहा है किसका आ रहा है हमें समझ में नहीं आएगा तो दिक्कत हो जाएगी। जब कलर मिक्सअप होने लगेंगे तो एंड पॉइंट में क्या आएगी, दिक्कत आएगी। इसीलिए आयोडाइड आयन को हम लोग यहां पर यूज नहीं करते हैं। Silver nitrate solution is used as titrant. Silver nitrate है ना, ये तो यूज होगा ही होगा, कॉमन हो गया। As silver nitrate solution from burette, burette से आएगा, slowly slowly added in a flask, ऊपर से धीरे धीरे गिर रहा है फ्लास्क में, ठीक है, containing analyte. A precipitate of silver chloride, precipitate of silver chloride is formed. क्या फॉर्म हो रहा है? Precipitate of silver chloride. तो देखो AgNO3 मैंने रिएक्शन पूरी नहीं लिखी है, ठीक है, इस रिएक्शन को चाहूं तो इस तरह से मैं यहां लिख देता हूं पूरा, चाहो तो इस तरह लिख सकते हो AgNO3 aqueous, aqueous का मतलब क्या है? पानी के अंदर डिसॉल्व है, प्लस अब यहां पर मैं NaCl या KCl, ठीक है, कुछ भी ले सकता हूं, चॉइस है मेरे पास। जब मैं लैब, अ, अपना क्या कर रहा हूं, एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, ये भी एक्वस पानी के अंदर घुला हुआ है, NaCl नमक ले लो, बहुत ईजी हो जाता है। और ये हमको क्या दे देता है, AgCl solid, यानी कि अच्छा बुक्स में कई बार तुम्हें सॉलिड की जगह ना ऐसा लिखा हुआ है, एरो, एरो लगा हुआ दिख जाएगा नीचे। इस एरो का मतलब होता है ये चीज बैठ गई नीचे, जो चीज नीचे बैठ गई है वो क्या होगी, सॉलिड। जो चीज नीचे बैठ गई है वो क्या होने वाली है, सॉलिड होगी वो। क्लियर है? Indicator used a soluble 5% chromate salt K2CrO4, chromate है ये, इज एडेड एज इंडिकेटर। हम लोग एक, एक या दो ड्रॉप डाल देते हैं अपना एनालाइट के अंदर, ठीक है, ये एक येलो कलर सोल्यूशन हमको दे देता है। क्या देता है? येलो कलर सोल्यूशन। ये हमको येलो कलर सोल्यूशन दे देता है और बाद में इसका कलर थोड़ा सा अलग चेंज होगा। स्टार्टिंग में हमको वो सोल्यूशन कैसा दिखाई पड़ेगा, एनालाइट वाला येलो कलर का दिखाई पड़ेगा। क्लियर है? आओ देखते हैं। ओके, एंड पॉइंट की बात करें अगर इसकी हम, the end point of titration occur when all the chloride ion, मैंने कहा था ना, आर प्रेसिपिटेटेड। जितना भी NaCl में से, इस NaCl में से सारा का सारा Cl minus ion जब इसके साथ रिएक्ट कर जाएगा तो हमको क्या मिल जाएगा, मतलब प्रेसिपिटेट हमारे खत्म हो जाएगा, तभी हमको एंड पॉइंट मिलेगा। Then the additional silver ion, silver ion पता है ना, Ag plus, react with the chromate ion. देखो ये रहा क्रोमेट आयन CrO4, ये क्या है, क्रोमेट आयन। इसमें एक चीज और है, रेड पीपीटी, ये है मेरे पास रेड प्रेसिपिटेट, ठीक है ना, इसको मैं यहां से रब कर देता हूं, ओके ठीक है। अब जो एक्स्ट्रा, जब Cl माइनस आयन खत्म हो गए तो Ag प्लस जो एक्स्ट्रा थे वो क्रोमेट से मिले जाकर के इंडिकेटर के नेगेटिव आयन से, और क्या बनाया, ठीक है, सिल्वर क्रोमेट, एक रेड प्रेसिपिटेट, रेड कलर का कलर आने लग जाता है, ठीक है। अगेन यहां पर जो इंडिकेटर क्या कर रहा है, प्रेसिपिटेट बना रहा है, एनालाइट भी मेरा क्या है, प्रेसिपिटेट बना रहा है, बोल दिया precipitation titration, बात समझ में आ गई। Okay, potassium chromate to form है red brown precipitate of silver chromate. कैसा बना रहे हैं, red brown.
This method can be used to determine the chloride ion concentration of water. ये मेथड कहां इस्तेमाल करेंगे? हमको इस्तेमाल करना है, डिटरमाइन करते हैं हम लोग क्या क्या हम लोग डिटरमाइन कर लेते हैं chloride ion from water samples from many sources such as sea water, stream water, river water etcetera. मतलब कि पानी के अंदर जनरली क्लोराइड आयन का कंसंट्रेशन कितना है, हम उसको चेक करने के लिए अपना mohr method इस्तेमाल कर लेते हैं। तो तुम लोग अपना टैप वाटर जो है उसमें इस्तेमाल कर सकते हो, टैप वाटर को यूज करके कि उसके अंदर कितना क्लोराइड आयन है, ठीक है। लिमिटेशंस क्या है इसकी, इसकी कुछ समस्याएं भी है। In this method neutral medium should be used. लगभग लगभग न्यूट्रल मीडियम हमको इस्तेमाल करना चाहिए, नहीं इस्तेमाल करेंगे तो देखो क्या होगा। इन अल्कलीन मीडियम पीएच 10 से भी ऊपर चला गया, बहुत ज्यादा अल्कलीन हो गया, तो silver will react with hydroxide ion, उसके साथ उसकी रिएक्ट करने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी। बेसिक है, जब मीडियम अल्कलीन है तो अल्कलीन होगा तो यहां पर OH माइनस की तादाद ज्यादा होगी, वो OH के साथ मिलकर क्या बना लेगा, AgOH बना लेगा, which remove the silver ion that is end point delayed. यानी कि खुद सोचो ऊपर से सिल्वर आयन आ रहे थे, नीचे एनालाइट में गिरे और सिल्वर आयन Cl माइनस आयन से ना मिल करके, समझते हैं यहाँ पे Cl माइनस भी थे और OH माइनस भी थे, कंपटीशन हो गया, ऊपर से आया Ag प्लस, ये आकर के इससे रिएक्ट कर गया, तो क्या बना लिया इसने, AgOH बना लिया। तो अब Ag प्लस अगर इससे रिएक्ट करके AgOH बना लेगा तो ऊपर जो ब्यूरेट खाली हो रही है उसमें वॉल्यूम ज्यादा लग जाएगा, वॉल्यूम ज्यादा लगेगा, एंड पॉइंट थोड़ा लेट आएगा। तो मेरे पास क्या हो जाएगा, एंड पॉइंट लेट आएगा, ऊपर से वॉल्यूम ज्यादा लग रहा है, इसका एंड पॉइंट लेट आएगा, तो मेरी कैलकुलेशन क्या हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी। बात समझ में आ गई क्या हो रहा है ये, क्यों बेसिक मीडियम नहीं चाहिए, एसिडिक भी क्यों नहीं चाहिए। एसिडिक में होता क्या है, H प्लस जो आयन होते हैं वो क्रोमेट आयन से मिल जाते हैं, ठीक है ना, ये CrO4 है टू माइनस, एक H इससे मिल जाएगा। अब जब क्रोमेट आयन ही हमारे पास क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। कलर आता है Ag2CrO4 से, कलर किससे आता है, Ag2CrO4 से। तो अब ये कुछ तो इससे रिएक्ट कर गए, जिसकी वजह से होगा क्या, अगेन मेरे पास क्या होगा, कलर थोड़ा सा लेट आएगा और ऊपर से मेरा वॉल्यूम थोड़ा सा ज्यादा खप जाएगा, रीडिंग मेरी गलत आ जाएंगी। क्लियर है? ये इसकी कुछ लिमिटेशंस है कि हमें बहुत ज्यादा एसिडिक या बहुत ज्यादा बेसिक में इसको यूज नहीं करना है, हमें इसको ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट न्यूट्रल में ही रखना है। क्लियर है बातें? क्लियर है? आ जाओ। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मैंने लिख दिया, वही दो, दो रिएक्शन इसकी देनी है, ठीक है। जैसे exam point of, exam point of view से अगर तुम्हें लिखना है कि अब क्या लिखना है, तो इसमें प्रिंसिपल तुम्हें ऐड कर देना है। क्या ऐड कर देना है, AgNO3 react with NaCl give AgCl precipitate, AgNO3 उसके बाद इंडिकेटर से रिएक्ट करेगा, ये यहां से रेड पीपीटी हटा दो, ठीक है, पोटेशियम क्रोमेट से रिएक्ट करेगा तो यहां पर क्या बन जाएगा मेरे पास, रेड प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाएंगे। ये इसका प्रिंसिपल आ गया। Reaction should be carried out in neutral medium, ठीक है, वही तीन बातें उठा करके यहाँ लिख देनी है, हमारा क्या बन गया, ये प्रिंसिपल बन गया। बात समझ में आ गई, क्लियर है? चलें आगे। ओके, मेथोडोलॉजी समझ लेते हैं थोड़ा सा। ठीक है, क्या है मेथोडोलॉजी? बिल्कुल देख करके घबराना नहीं है, तुम लोगों को देख के बड़ा अजीब सा लग रहा होगा, मैं बता रहा हूं इसको सिंपल तरीके से समझ लेते हैं इसको। ओके, देखो टाइट्रेशन ऑफ, हम लोग क्या कर रहे हैं, 0.1 मोल NaCl बाय 0.1 मोल AgNO3 ले लिया हमने फॉर एग्जांपल के लिए, in the presence of indicator K2CrO4। ये तो लिखना था, ये तो करने जा रहे हैं हम लोग। अगर मोल याद नहीं रहता है तो मत लिखो, रैंडम अपने मान लो एग्जाम में लिखते लिखते भूल गए हो कि कितना मोल था, तो मत लिखो मोल, सीधा लिखो हम लोग क्या कर रहे हैं, टाइट्रेट करने जा रहे हैं NaCl को AgNO3 के साथ in the presence of K2CrO4 indicator. होगा क्या, AgNO3 from burette added to flask containing analyte. हम लोग AgNO3 जो कि हमारा ब्यूरेट में है उसको हम फ्लास्क में डालने शुरू करेंगे और फ्लास्क में हमारा क्या मौजूद है, एनालाइट मौजूद है। अब देखो यहाँ पे ये बात थोड़ी सी तुम्हें लिखनी पड़ेगी, ये प्रैक्टिकल ऐसा होता है, ठीक है ना, जब लैब में जाओगे तुमको ये चीज समझ में आएगी। केएसपी, केएसपी समझते हो क्या होता है, व्हाट इज केएसपी? इसको कहते हैं हम लोग सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। सीधी बात समझो क्या है, जिसकी केएसपी ज्यादा वो उतना ज्यादा सॉल्युबल होता है। क्लियर? जिनको डिटेलिंग नहीं पता, बहुत ज्यादा इसके अंदर नहीं घुसना हमें। यानी कि हमने सॉल्युबिलिटी का नापने का एक पैमाना रखा हुआ है, एक टर्म रखा हुआ है, इसकी अलग ही कहानी है, बहुत बड़ी कहानी है। जिन लोगों को क्या कहते हैं ये इलेवन ट्वेल्थ पढ़ी अच्छे से, तो वहां पे सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट उन लोगों को समझ में आ रहा होगा, खासकर इलेवंथ में है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट डिटेल में है। तो परेशान नहीं होना है कि ये क्या आ गया, कुछ नहीं है, सीधी सी बात है, जो चीज जितनी ज्यादा सॉल्युबल होगी उसका सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट उतना ज्यादा होता है, सिंपल सी बात समझो। अब वो कह रहा है Ag2CrO4 की जो सॉल्युबिलिटी है 1.2 point two into ten के पावर माइनस ट्वेल्व है, कम है किससे, AgCl से, जो कि मेरा प्रेसिपिटेट है। तो देखो इसकी सॉल्युबिलिटी कम है, तो <clears throat> शुरुआत में जो बताऊं मैं, अगर शुरुआत में जैसे ही यहां पर होगा क्या, बात समझना, इसकी सॉल्युबिलिटी कम है तो यहां पर Ag2CrO4 भी बनेगा, प्लस साथ में क्या बन रहा है, AgCl भी बन रहा है। इसकी सॉल्युबिलिटी कम है तो जैसे ही ये बनेगा ये तुरंत कलर देना स्टार्ट करेगा। <clears throat> तो शुरुआत में जैसे हम स्टार्ट करते हैं हमें हल्का हल्का कई बार कलर दिख जाता है, लेकिन वो तुरंत वैनिश भी हो जाता है, यानी कि गायब हो जाता है। कारण क्या है, Cl माइनस आयन ना बहुत ज्यादा मात्रा में होते हैं जो कि NaCl से आए हैं, Ag प्लस बहुत ज्यादा मात्रा में है, तो Ag प्लस Cl माइनस से बहुत ज्यादा मात्रा में रिएक्ट करते हैं, इससे उतना ज्यादा रिएक्ट नहीं कर पाते हैं, किससे, CrO4 two minus से।
है ना, क्रोमेट आयन से उतना ज्यादा रिएक्ट नहीं कर पाते। मतलब कहीं ना कहीं Cl से रिएक्ट करने की इसका जो होता है वो बहुत ज्यादा हो जाती है, क्या कहते हैं, बहुत ज्यादा, बहुत तेजी से रिएक्ट करता है, इससे उतनी जल्दी रिएक्ट नहीं कर पाता क्योंकि ये कम है। तो इसीलिए शुरुआत में हमको व्हाइट प्रेसिपिटेट <coughs> दिखाई पड़ते हैं, और जब Cl माइनस खत्म हो जाते हैं तब जाकर के Ag प्लस से जब कुछ दिख ही नहीं रहा है तो उसको केवल क्या दिखाई पड़ रहे हैं, C R O four two minus, है ना। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, देखो जरा, Cl माइनस और क्या मौजूद है, C R O four two minus. अब Ag प्लस आ रहा है भाई ऊपर से, उसको Cl माइनस से भी मिलना है और C R O four two minus से भी मिल रहा है। अब है क्या, Cl माइनस की तादाद बहुत ज्यादा है, Cl माइनस आयन की तादाद बहुत ज्यादा है ना। इसको ऐसे इमेजिन कर लो कि मान लो एक C R O four two minus है, इसके आजू बाजू बहुत सारे Cl पड़े हुए हैं, बहुत सारे Cl पड़े हुए हैं, कुछ एक आध C R O four two minus पड़ा हुआ है। अब Cl इतने सारे पड़े हुए हैं कि जब ऊपर से Ag प्लस आएंगे तो उसको Cl से ज्यादा रिएक्ट करेगा ना, एक आध C R O four two से भी करेगा तभी स्टार्टिंग में थोड़ा सा कलर दिखाई पड़ जाता है, देखो तुरंत गायब हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि थोड़ी बहुत तो सॉल्युबिलिटी है ना उसकी, तो वो गायब हो जाता है, ठीक है। तो यही वजह है, as the Ksp value of Ag2CrO4 is less than the Ksp value of AgCl, इसकी Ksp वैल्यू सॉल्युबिलिटी कम है AgCl से, therefore Ag2CrO4 should precipitate out first. मैं यही बता रहा था कि Ag2CrO4 यानी कि रेड कलर पहले आना शुरू होना चाहिए, बट लेकिन AgCl appears first because the concentration of Cl minus ion much more greater than CrO4 minus। वही चीज जो कहानी समझा रहा था मैं, वही चीज यहां पर लिखी हुई है। आगे देखते हैं, at the end point all Cl minus ion convert into precipitate. End point पे आते आते होता क्या, सारे के सारे Cl minus ion precipitate में कन्वर्ट हो चुके हैं। After this the addition of extra drop of AgNO3, जैसे Cl माइनस आयन सारे कन्वर्ट हो चुके हैं, <clears throat> उसके बाद अगर एक भी एक्स्ट्रा AgNO3 मैंने डाल दिया, ऊपर से ड्रॉप बन के आ गया यहां से, वो किससे रिएक्ट करेगा, पूरा का पूरा CrO4 माइनस से रिएक्ट कर जाएगा, CrO4 2 माइनस से, ठीक है, जो कि इंडिकेटर से आया हुआ है, और एक रेडिश ब्राउन प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाएगा। क्लियर है? At the end point reading is taken and Cl minus concentration is determined. Simple है, ये तो करते ही चले आ रहे हैं हम लोग, है ना। लास्ट में रीडिंग ले लेते हैं और हम लोग उसको कैलकुलेशन करेंगे अपनी और वो चीज क्लियर हो जाएगी। तो क्लियर है, कुछ टफ नहीं था, पूरी प्रोसेस वही है जो टाइट्रेशन में होती है। इसीलिए मैंने सबसे पहले टाइट्रेशन वाले जो लेक्चर थे उसमें बहुत फोकस किया था कि टाइट्रेशन का बेसिक कॉन्सेप्ट पकड़ लो कि होता कैसे है। टर्म बार बार वही आएंगे। अब यहां पे क्या था, सिर्फ इतनी सी तो बात है कि प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहे हैं, अब बना दिया precipitation titration. अब कुछ चीजें तो लर्न करनी पड़ेगी, खैर लर्निंग प्रोसेस, लर्निंग वाला हमारा पार्टी है ये, तो कुछ टफ नहीं था मेरे ख्याल से। एक बार दिमाग में सेट कर लो। तो मेरे ख्याल से एक बात बता दूं मैं, अगर तुम लोग यहाँ पर A G two C R O four C मतलब ये सब बातें भूल भी गए हो तो एक बेसिक बात लिख के आ सकते हो, तुम्हारा जो आंसर है वो खाली नहीं जाएगा इनकेस अगर भूल भी जाते हो तो। क्लियर है बातें? क्लियर है? तो कोशिश करो पॉइंट्स को नोट करने के लिए, और जो मैं हिंदी में अगर कुछ बातें बोल देता हूं उसको साथ-साथ में लिखते चलो। ओके, पढ़ोगे, पढ़ाई करते रहो और मस्त रहो। All the best.